हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नितिन और स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल इन्फोटेक ऑफिशियल में। आज की इस video में मैं आपको आधार से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट Updates के बारे में जानकारी देने वाला हूं, जिसके बारे में uidai की तरफ से ट्वीट करके ऑफिशियली इस संबंध में जानकारी दी गई है। यहां पे आपको कुछ बातों का ध्यान रखने को कहा गया है और साथ ही साथ कुछ निर्देश दिए गए हैं जिसको आपको फॉलो करना है। अभी अपडेट कौन से हैं और इनमें आपको किस किस चीज़ों का ध्यान रखना है, किन किन चीज़ों को फॉलो करना है, क्या क्या चीज़ें यहाँ पे आपको करनी है, ये जानने के लिए आपको इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना पड़ेगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को ऑल पे दबा के सेट कर लीजिए ताकि किसी भी तरीके की नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो uidai की तरफ से यहाँ पे दो ट्वीट किए गए हैं जिसमें आपको कुछ बातों का ध्यान रखने के लिए बोला गया है। जैसे कि देखिए, सबसे पहले यहाँ पे आपको 17 घंटे पहले एक ट्वीट नज़र आएगा जो कि आधार uidai की तरफ से किया गया है, जिसमें आपको बताया गया है कि for any kind of information related to Aadhaar update always trust uidai official website. यानी कि अगर आपको आधार अपडेट से जुड़ी किसी भी तरीके की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमेशा uidai की जो ऑफिशियल वेबसाइट है uidai.gov.in, इसी का इस्तेमाल करें, अन्य किसी भी वेबसाइट या किसी एप्लीकेशन का आप यूज़ ना करें। इसके अलावा यहाँ पे आप अगर किसी एप्लीकेशन का यूज़ करना चाहते हैं तो uidai की जो ऑफिशियल एप्लीकेशन है एम आधार ऐप, इसका आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप माई आधार पोर्टल का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं uidai की दो वेबसाइट हैं, जिसमें से एक uidai.gov.in है और एक माई आधार पोर्टल है जिस पे आप ओटीपी के थ्रू लॉगिन करते हैं। तो यहाँ पे इन सभी चीज़ों का आप यूज़ कर सकते हैं। और official social media handles only, यानी कि आप सोशल मीडिया के जो ऑफिशियल हैंडल है uidai के, उनका आप यूज़ कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन लेने के लिए। For any other queries you can also call to one nine four seven toll free और email at help at U I D I dot G O V dot in. इसके अलावा आपको किसी भी तरीके की इन्फॉर्मेशन चाहिए आधार से जुड़ी हुई तो यहाँ पे आप एक टोल फ्री नंबर दिया गया है, इस पे कांटेक्ट कर सकते हैं और एक हेल्पलाइन ईमेल आईडी दी गई है, इस पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे नीचे आपको एक बैनर दिया गया है, एक पोस्टर दिया गया है, यहाँ पे आपको बताया गया है for information about Aadhaar related services use only trusted sources, यानी कि आप सिर्फ ट्रस्टेड सोर्सेज का ही इस्तेमाल करें। जैसे कि ऊपर आपको बताया गया है आधार की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसका यूज़ कीजिए, एम आधार एप्लीकेशन का यूज़ कीजिए, या फिर जो माई आधार की वेबसाइट है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर जो ऑफिशियल सोशल मीडिया हैंडल्स है उनका आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नीचे बताया गया है कि आपके साथ आधार से जुड़ा फ्रॉड हो सकता है, किन किन तरीकों से फ्रॉड हो सकता है उसके बारे में यहाँ पे आपको जानकारी दी गई है। जैसे कि सबसे पहले आपको बताया गया अप्रोचिंग यू थ्रू, यानी कि जो फ्रॉडस्टर होते हैं वो आपको किस तरीके से अप्रोचिंग करते हैं, किस तरीके से आपसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, किस तरीके से आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। जिसमें आपको यहाँ पे बताया गया है कि टेलीफोन कॉल के माध्यम से आपके साथ आधार से जुड़ा फ्रॉड हो सकता है, यानी कि हो सकता है कोई व्यक्ति आपको कॉल करे, आपके फ़ोन नंबर पर कॉल करे और आधार से जुड़ी हुई जानकारी मांगे कि हम आपका Aadhar card अपडेट कर देंगे या फिर कुछ इस तरीके की फैसिलिटी आपको प्रोवाइड करते हैं, तो टेलीफोन कॉल के माध्यम से भी आपके साथ फ्रॉड किया जा सकता है। क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं आधार या फिर की तरफ से कभी भी आपको टेलीफोन नहीं किया जाता है, उसमें आपकी पर्सनल जानकारी आपसे नहीं मांगी जाती है। तो फ्रॉडस्टर ऐसा काम कर सकते हैं कि टेलीफोन कॉल के माध्यम से आपसे आपकी पर्सनल निजी जानकारी मांग सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया के थ्रू भी आपसे फ्रॉड किया जा सकता है, सोशल मीडिया का यूज़ इसमें किया जा सकता है। इसके अलावा आपको कोई ईमेल ऐसा आ सकता है जिसमें आपसे आपके आधार से जुड़ी हुई जानकारी मांगी जाए, या फिर ईमेल पे आपको कोई लिंक सेंड किया जाए, आपसे लिंक पे क्लिक करवाया जाए। इसके अलावा व्हाट्सएप के थ्रू भी चांस होते हैं कि आपके साथ किसी भी तरीके का फ्रॉड किया जाए, व्हाट्सएप पे आपसे कोई जानकारी मांगी जाए। uidai ने आपको कहा है कि यहाँ पे आपको जो इम्पोस्टर्स हैं, जो फ्रॉडस्टर हैं, उनसे आपको सावधान रहना चाहिए। किसी भी तरीके की टेलीफोन कॉल पे आपको यकीन नहीं करना है। Social media, email ID, WhatsApp या फिर इन पर्सन, इन तरीकों से आपके साथ फ्रॉड हो सकता है, तो इससे आपको सावधान रहना है। अब बात कर लेते हैं जो सेकंड ट्वीट यहाँ पे किया गया है, दूसरा ट्वीट uidai की तरफ से 24 अक्टूबर को किया गया है। इसमें भी आपको कुछ जानकारी दी गई है, कुछ बातों का ध्यान रखने को यहाँ पे आपको कहा गया है। तो देखिए यहाँ पे आपको बताया गया है, rations may be taken across the country with the help of Aadhaar under one nation one ration card programme. Update your Aadhaar by visiting Aadhaar centres near you. To locate Aadhaar centre near you click here. यानी कि यहाँ पे आपको uidai की तरफ से कहा गया है कि one nation one ration card की स्कीम, जैसे कि आप जानते हैं हमारे देश में चल रही है, जिसके तहत आप चाहे भारत के किसी भी राज्य में हो वहीं पे आप अपना राशन ले सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप बिहार से बिलोंग करते हैं लेकिन आप जॉब करते हैं दिल्ली में, तो आप दिल्ली में ही अपना बिहार का राशन ले सकते हैं one nation one ration card की स्कीम के थ्रू। इसी से जुड़ी जानकारी यहाँ पे आपको uidai के द्वारा इस ट्वीट में दी गई है। यहाँ पे इस पोस्टर के माध्यम से भी आपको बताया गया है कि one nation one ration card programme का अगर आप लाभ लेना चाहते हैं, भारत के किसी भी राज्य में राशन प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको अपने Aadhar card को अपडेट रखना चाहिए। जैसे कि आप जानते हैं जो पहले Aadhar card बना करते थे वो बिना डॉक्यूमेंट के बन जाया करते थे, तो यहाँ पे आपको uidai की तरफ से Aadhar card में अपने डॉक्यूमेंट को अपडेट करने के लिए कहा गया है ताकि आप one nation one ration card facility या प्रोग्राम का लाभ ले सकें। अब आपको डॉक्यूमेंट किस तरीके से अपडेट करने हैं उस संबंध में पहले ही एक वीडियो मैं बना चुका हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जाके उस वीडियो को वॉच कर लीजिएगा कि आप घर बैठे ही किस तरीके से अपने Aadhar card में डॉक्यूमेंट को अपडेट कर सकते हैं ताकि आपको अलग-अलग तरीके की सरकारी सुविधाओं या फिर one nation one ration card programme का लाभ मिल सके। इस पोस्टर में भी आपको बताया गया है कि किस तरीके से आप अपने आधार में अपडेट कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन अपडेट करना चाहते हैं तो घर बैठे ही आप ये काम कर सकते हैं। इसके लिए आप माई आधार पोर्टल का यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की यानी पच्चीस रुपये की ऑनलाइन पेमेंट करनी होगी। अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हैं तो आप अपने नियरेस्ट आधार सेंटर में जा सकते हैं, जहाँ पे आपको फिफ्टी रुपीज़ की पेमेंट करनी होगी। तो uidai की तरफ से ट्वीट करके इस संबंध में आपको जानकारी दी गई है। दो बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्वीट किए गए हैं। इसके अलावा यहाँ पे इस समय जिस समय मैं वीडियो बना रहा हूँ कुछ ही देर पहले एक और ट्वीट किया गया है जिसमें एक बार फिर से आपको अपडेटेड आधार के बारे में बताया गया है। यानी कि यहाँ पे आपको uidai की तरफ से प्रूफ ऑफ एड्रेस और proof of identity document update के बारे में कहा जा रहा है कि आपको Aadhar card में अपने डॉक्यूमेंट को अपडेट कर लेना चाहिए, ताकि यहाँ पे आपको एक हज़ार से ज़्यादा जो सरकारी योजनाएं चल रही हैं उसका लाभ मिलता रहे। यहाँ पे uidai की तरफ से जितने भी ट्वीट किए गए हैं उसमें ज़्यादातर आधार अपडेट के बारे में ही जानकारी दी गई है। अगर आपका Aadhar card काफ़ी ज़्यादा पुराना है तो आपको भी अपने Aadhar card में डॉक्यूमेंट अपडेट कर लेने चाहिए। आप बड़ी आसानी से आधार ओटीपी के थ्रू माई आधार पोर्टल पर जाके ये काम कर सकते हैं। तो ये कुछ अपडेट थे जिसके बारे में uidai की तरफ से ट्वीट करके इस संबंध में आपको जानकारी दी गई है। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो, ये जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर वीडियो से संबंधित आपका कोई भी सवाल है तो comment सेक्शन में जाके जरूर लिखिएगा। तो चलिए आज की इस video में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में एक नए टॉपिक और एक नई जानकारी के साथ।